दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा हम ये सीखने वाले हैं कि MCB, MCCB, ELCB, RCCB, RCD, RCBO, MPCB और Isolator क्या होता है, इन सभी का full form क्या है, कैसे काम करता है और कहाँ पे हमें कौन सा Device का इस्तेमाल करना होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Isolator के बारे में। Isolator केवल एक प्रकार का स्विच होता है। आपके घर में जो बल्ब को चालू और बंद करने के लिए स्विच इस्तेमाल करते हो ना, वही स्विच आपका Isolator होता है। उस स्विच को आप चाहो तो Isolator भी कह सकते हो। Isolator के द्वारा आपको किसी भी प्रकार का protection नहीं मिलेगा। केवल काम इसका यही होता है कि पावर सप्लाई को चालू करे और बंद करे। ओके, सेकेंड Device हमारा है MCB। MCB का full form होता है miniature circuit breaker. MCB का इस्तेमाल आपके घर में भी किया गया होगा। यदि आप देखोगे आपके घर का जो मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है तो वहाँ पे लगा होता है। अब ये जो MCB है, इस MCB का इस्तेमाल हम क्यों करते हैं एक बार समझिए। देखिए दोस्तों, जो हमारे घर में पावर सप्लाई आता है उस पावर सप्लाई में बहुत सारे electrical फॉल्ट आते हैं। उन सभी फॉल्ट में से दो फॉल्ट ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा हमारे घरों में देखने को मिल जाता है। सबसे पहला होता है overload और सेकंड होता है short circuit. तो ये जो दोनों फॉल्ट है, इन्हीं दोनों फॉल्ट के protection के लिए हम MCB का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जो MCB होता है और जो Isolator होता है, ये दोनों के दोनों देखने में एक जैसे होते हैं। जो आपका MCB है उसी के जैसे ही आपका Isolator भी होता है। वैसे तो Isolator आपको बहुत सारे टाइप के मिल जाएंगे, लेकिन जो MCB टाइप का Isolator होता है वो सेम टू सेम MCB के जैसे ही दिखता है। यदि आप मार्केट में बाय करने जाते हो MCB, तो दुकानदार क्या करता है कि आपको सस्ते में बेचने के चक्कर में आपको MCB के जगह Isolator भी प्रोवाइड कर देता है। और यदि आप Isolator को आपके घर में लगा दोगे तो आपको किसी भी प्रकार का protection नहीं मिलेगा। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि MCB का सिंबल क्या होता है और Isolator का सिंबल क्या होता है। आप जब भी कभी MCB को बाय करने जाओ तो उस समय MCB के ऊपर में जो सिंबल बना होता है उसको देख लीजिएगा कि वो MCB है कि नहीं है। ओके, अब इसके बाद में जो नेक्स्ट Device है वो है MCCB। MCCB का full form होता है मॉड्यूल केस सर्किट ब्रेकर। देखिए दोस्तों, जो MCB होता है उस MCB को यदि आप बाय करने जाओगे तो आपको MCB केवल 63 एम्पियर तक मिलेगा। अभी के टाइम पे आपको 100 एम्पियर का भी MCB मिल जाएगा, लेकिन पहले के टाइम पे 63 एम्पियर तक का ही MCB मिलता था। अब यदि आपको इससे ज़्यादा रेटिंग वाली protection device चाहिए तो उस कंडीशन में आपको MCCB बाय करना पड़ेगा। MCCB जो होता है वो भी आपको overload और short circuit का protection प्रोवाइड करेगा। यानी कि आप कह सकते हो कि जो MCB आपको protection प्रोवाइड करके देगा, सेम टू सेम आपका जो MCCB है वो भी protection प्रोवाइड करके देगा। वैसे तो जो MCCB होता है वो आपको मार्केट में 1000 एम्पियर तक मिल जाएगा, लेकिन अभी के टाइम पे यदि आप बाय करने जाते हो तो आपको उससे ज़्यादा रेटिंग वाला भी MCCB मिल जाएगा, क्योंकि अभी के टाइम पे बहुत सारे ऐसे कंपनियां हैं जो MCCB को 1000 से भी ज़्यादा रेटिंग वाली बना रही हैं। अब इसके बाद में जो नेक्स्ट Device है ये है RCCB।
RCCB का full form होता है residual current circuit breaker. RCCB जो होता है इसको आपको कंपलसरी आपके घर में लगाना चाहिए। इसको क्यों हमारे घर में लगाना चाहिए, इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। यदि आपके घर में या फिर जो electrical circuit है उसमें आपने RCCB को कनेक्ट करके रखे हो और उस कंडीशन में यदि आप जाके फेज सप्लाई को भी पकड़ लेते हो तो आपको इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगेगा। इलेक्ट्रिक शॉक इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि जो आपका RCCB है, RCCB आपका तुरंत ट्रिप हो जाएगा। यानी कि आपको इलेक्ट्रिक शॉक से प्रोटेक्ट करने के लिए आपको आपके घर में RCCB का इस्तेमाल करना चाहिए। RCCB का काम केवल इलेक्ट्रिक शॉक से protection प्रोवाइड करना होता है। यदि आप RCCB के बारे में पूरा डिटेल से समझना चाहते हैं तो इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया हूं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट Device के बारे में जिसका नाम है ELCB। ELCB का full form होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। ये जो सर्किट ब्रेकर है इसका काम भी RCCB के जैसे ही होता है, यानी कि इलेक्ट्रिक शॉक से आपको प्रोटेक्ट करना। अब यहाँ पे आप ये सोचोगे कि RCCB जो होता है वो हमें इलेक्ट्रिक शॉक से प्रोटेक्ट कर रहा है और ELCB भी हमें इलेक्ट्रिक शॉक से प्रोटेक्ट कर रहा है, तो इन दोनों का नाम अलग-अलग क्यों है? देखिए दोस्तों, जो RCCB और ELCB है इन दोनों के बीच में दो डिफरेंस बताता हूं, आप समझ जाओगे। सबसे पहले हम बात करते हैं RCCB के बारे में। जो हमारा RCCB होता है वो करंट पे ऑपरेट होने वाली Device है और RCCB का यदि हम कनेक्शन करते हैं तो उसमें हमें केवल फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। लेकिन जो ELCB होता है, ELCB हमारा वोल्टेज पे ऑपरेट होने वाली Device है और ELCB का जब हम कनेक्शन करने जाएंगे तो उसमें हमें फेज सप्लाई, न्यूट्रल सप्लाई और अर्थिंग वाले वायर को भी कनेक्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा भी बहुत सारे डिफरेंस होते हैं लेकिन वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। फिलहाल के टाइम पे केवल ये समझिए कि RCCB और ELCB दोनों एक प्रकार का Device है जो हमें इलेक्ट्रिक शॉक या फिर अर्थ फॉल्ट से protection प्रोवाइड करता है। अभी के टाइम पे यदि आप मार्केट में ELCB को बाई करने जाओगे तो आपको शायद ना मिले। अभी के टाइम पे आपको केवल मार्केट में RCCB मिलेगा जो कि ELCB से ज़्यादा सेंसिटिव होता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, यदि आप आपके घर के लिए RCCB को लगाने जाते हो तो उस कंडीशन में जो आपका RCCB है उसका जो लीकेज करंट होगा, लीकेज करंट 30 मिली एम्पियर होना चाहिए। 30 मिली एम्पियर लीकेज करंट वाली RCCB हमें क्यों बाय करना चाहिए, यदि आप पूरा समझना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में जो वीडियो का लिंक दिया गया है उसको आप देख लीजिएगा। ओके, अब यहाँ पे हमारे पास में है RCBO। RCBO का full form होता है residual current circuit breaker with overload protection. इसके नाम से ही आपको थोड़ा बहुत पता चल गया होगा कि RCBO क्या काम करता है। चलिए मैं आपको पूरा चीजें बता देता हूं। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि जो हमारा MCB है, MCB हमें overload और short circuit से protection प्रोवाइड करता है। इसके बाद मैंने आपको ये बताया कि जो RCCB होता है, RCCB हमें अर्थ फॉल्ट से protection प्रोवाइड करता है। अब यहाँ पे यदि हमें अर्थ फॉल्ट, overload और short circuit से protection चाहिए तो हमें यहाँ पे MCB और RCCB दो Device का इस्तेमाल करना पड़ेगा।
लेकिन यदि आप चाहते हो कि आपको दो अलग अलग डिवाइस इस्तेमाल ना करना पड़े, केवल एक डिवाइस के द्वारा आपको ये तीनों प्रोटेक्शन मिल जाए, तो उस कंडीशन में आपको RCBO को बाई करना पड़ता है। तो जो RCBO होता है इसके द्वारा हमें ओवरलोड, short circuit और अर्थ फॉल्ट से प्रोटेक्शन मिलता है। ओके, ये जो RCBO है इसको हम RCD के नाम से भी जानते हैं। बहुत सारे लोगों के माइंड में ये डाउट होता है कि जो RCBO है और जो RCD है ये दो अलग अलग डिवाइस है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो RCBO है इसको ही हम RCD भी कहते हैं। ओके, अब इसके बारे में जो हमारे पास में आखिरी डिवाइस है ये है MPCB। MPCB का full form होता है motor protection circuit breaker. Motor protection circuit breaker के नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि ये एक ऐसा डिवाइस है जिसका इस्तेमाल मोटर के प्रोटेक्शन के लिए करेंगे। अब यहाँ पे हमें केवल ये समझना है कि इसके द्वारा हमें क्या-क्या प्रोटेक्शन मिलेगा। MPCB जो होता है वो आपको ओवरलोड, short circuit, साथ ही साथ में फेस लॉस का भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों आई होप कि आपको यहाँ पे ये समझ में आ गया होगा कि कौन सा डिवाइस हमें कहाँ पे इस्तेमाल करना चाहिए और वो डिवाइस हमें क्या-क्या प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।